शांती का राजा चैनल के सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा जय येसू इस चालीसे काल में प्रिय भाईयों और बहनों आज हम मित्रता यानी फ्रेंशिप पर मनंचिंतन करने जा रहे हैं प्यार पाना वह प्यार करना किसी भी मनुश्य के लिए एक बहुत ही खुशी की बात है यह उसकी बुनियादी जरुरत है इस संसार में अपने अस्थित्व को मैसूस करने के लिए हमें एक दूसरी की आवश्यक्ता होती है इस शीवन की यात्रा में चाहे हमें अपना सुख दुख बाटने के लिए या फिर अपने कठिनाईयों, समस्याओं एवं अपने अनुभवों को बाटने के लिए किसी ना किसी की जरुरत तो होती ही है कलकता की संथ मदर टेरेसा यह कहती है इस संसार में अकेले रहना सबसे बड़ी बिमारी है इस बात को हम पुराने व्यवस्थान में भी देखते हैं उत्पती ग्रंथ अध्याय दो पत संक्या अठारा में अधन की वाटिका में जब इश्वर ने मनुष्य को अकेला देखा तो इश्वर को अच्छा नहीं लगा और इश्वर ने कहा कि मैं उसके लिए एक उप्योक्त सहयोगी बनाऊंगा इससे यह बात सपष्ट होती है कि इश्वर ने भी मनुष्य के लिए एक साथी की जरूरत को महसूस किया हमें शारिरिक, मानसिक, अध्यात्मिक, मनुवैज्यानिक तथा जीवन के हर एक पहलू में किसी न किसी की मदद जरूर होती है आगे बढ़ने के लिए चाहे हम वैवाहिक व्यक्ति हो या फिर अवैवाहिक, बच्चे हो, युवाहो या बुजुर्ग, हर किसी को एक न एक साथी की जरूरत होती है जिनके साथ वह अपने सुक दुख, अपने जीवन के अनुभवों को पाण सके वर्तमान युग में इस रिष्टे को मित्रता का नाम दिया जाता है लेकिन प्रिय भायों और बहनों, मित्रता के सही अर्थ को आज हम पहचानने में बहुत बड़ी गलती करते हैं सची मित्रता आज लुप्थ होती जा रही है अपने चारों और एक नजर डाल कर देखिए आज की मित्रता पर Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp पर आपके हजारों मित्र होंगे लेकिन कितनों के साथ असल में आपका सच्चा व गहरा रिष्टा है जब आप एक शण को याद कीजिए कि आपके बुरे वक्त पर ऐसा कौन सा मित्र है जिसने आपका साथ दिया होगा प्रिय भाईयों और बहनों आज लोग मित्रता का चुनाव बाहरी सौंदर्य, धन व ताकत पर करते हैं मित्रता तो ईश्वर का दिया हुआ एक अनुपम एहसास है, एक उपहार है जहां घृणा व स्वार्थ के लिए कोई जगण नहीं होती सच्ची मित्रता हमेशा आपको प्रोथ साहित करेगी, कभी आपको निराश नहीं करेगी सच्ची मित्रता आपको सीधी व सच्ची राह पर चलने के लिए हमेशा प्रेरित करेगी प्रभु येसु ने स्वेम योहन के सूसमचार अध्याय 15 पत संख्या 13 में यह कहा है कि इससे बड़ा प्रेम और कोई नहीं कि वह अपने मित्र के लिए अपने प्राण त्याग दे हाँ प्रियभाईयों और बहनों सुख दुख कठिनायां समस्याय यह तो जीवन का अभिन अंग है लेकिन यह मित्रता का अंत नहीं बलकि उसकी परक है मैं मानती हूँ आज के युग में सच्ची मित्रता निभाना कोई आसान बात नहीं लेकिन नामोंकिन भी नहीं प्रियभाईयों और बहनों यदि आप एक अच्छे इंसान है तो आप एक अच्छे मित्र भी साबित होंगे मित्रता एक अटूट बंधन है एक एहसास है जहां माबाप भाई बहन सगे संबंधी सबका सनेह समाता है तो आए भाईयों और बहनों हम इश्वर से यह कृपा ववर्दान मांगे कि हम मित्रता को एक अनुपम एहसास होसला सहारा शक्ती विश्वास व आस्था का मौताज बना सके इस वक्त अपने सभी मित्रों के लिए आप इश्वर को धन्यवाद दे विशेशकर उन मित्रों के लिए जिनोंने दुख के समय में आपका साथ दिया है उन मित्रों के लिए भी इश्वर को धन्यवाद दे जिनोंने आपको धोका दिया है पर जिन से आपको जीवन में एक सीख मिली है हम स्वैम अपने आप के लिए प्राथना करें कि हम भी एक अच्छे इंसान, एक अच्छे मित्र बन सकें यह प्राथना हम प्रभु परमेश्वर से करते हैं उनके पवित्र नाम पर आमेन